ऊनी टोपी इसे इंग्लिश में बबल कैप कहते हैं। गुलबंद इसे इंग्लिश में मफलर या स्कार्फ कहते हैं। दस्ताने इन्हें इंग्लिश में ग्लव्स कहते हैं। और अंगुल दस्ताने इन्हें इंग्लिश में मिटन्स कहते हैं। और इस तरह के दस्ताने इन्हें इंग्लिश में फिंगरलेस ग्लव्स कहते हैं। कन टोप इन्हें इंग्लिश में ईयर मफ कहते हैं। ऊनी टोपी इसे इंग्लिश में वीनी कहते हैं। और इस तरह की ऊनी टोपी इसे इंग्लिश में मंकी कैप कहते हैं। साल इसे इंग्लिश में शॉल ही कहते हैं। जर्सी इसे इंग्लिश में स्वेटर या जम्पर कहते हैं। सामने से खुलने वाला स्वेटर इसे इंग्लिश में कार्डिगन कहते हैं। बंद गले का स्वेटर इसे इंग्लिश में टर्टल नेक स्वेटर कहते हैं। बी गले का स्वेटर इसे इंग्लिश में बी नेक स्वेटर कहते हैं। गोल गले का स्वेटर इसे इंग्लिश में क्रू नेक स्वेटर कहते हैं। जैकेट इसे इंग्लिश में जैकेट ही कहते हैं। कोट इसे इंग्लिश में कोट ही कहते हैं। लेदर से बनी जैकेट इसे इंग्लिश में लेदर जैकेट कहते हैं। और इस तरह की जैकेट इसे इंग्लिश में डेनिम जैकेट या जींस जैकेट कहते हैं। कृत्रिम सामग्री से बनी जैकेट इसे इंग्लिश में फ्लीस जैकेट कहते हैं। और इस तरह की जैकेट इसे इंग्लिश में स्पोर्ट्स जैकेट कहते हैं। ब्लेजर इसे इंग्लिश में ब्लेजर ही कहते हैं। और इस तरह का जैकेट इसे इंग्लिश में बॉडी वार्मर कहते हैं। बड़ा कोट इसे इंग्लिश में ओवर कोट कहते हैं। और इस तरह का कोट इसे इंग्लिश में डफल कोट कहते हैं। और इस तरह का कोट इसे इंग्लिश में पी कोट कहते हैं। गर्म कमीज इसे इंग्लिश में स्वेट शर्ट कहते हैं। टोपी वाला स्वेटर इसे इंग्लिश में हुडी कहते हैं। गर्म कपड़े इसे इंग्लिश में थर्मल अंडरवेयर कहते हैं। गर्म बनियान इसे इंग्लिश में थर्मल वेस्ट कहते हैं। गर्म कमीज इसे इंग्लिश में थर्मल कैमिसोल कहते हैं। ऊनी मोजे इन्हें इंग्लिश में वुलन सॉक्स कहते हैं। लंबे मोजे इसे इंग्लिश में स्टॉकिंग कहते हैं। और इस तरह का बैंड इसे इंग्लिश में हेड बैंड कहते हैं। इस तरह की लेगिंग इसे इंग्लिश में फ्लीस लेगिंग्स कहते हैं। और इस तरह का पैंट इसे इंग्लिश में स्वेट पैंट्स कहते हैं। इस तरह का गर्म कपड़ा इसे इंग्लिश में पोंचो कहते हैं। और इस तरह का जैकेट इसे इंग्लिश में पफर जैकेट कहते हैं। और इस तरह के बच्चों के ऊनी जूते इन्हें इंग्लिश में बूटीज कहते हैं।